Next we are going to learn safety on road. Road में क्या क्या सेफ्टी हम रखना है। जब गाड़ी चलते हैं उसी रोड में हम चलेगा तो हम क्या क्या सावधानी रखना चाहिए। Safety on road, road का सुरक्षा के बारे में हम थोड़ा सीखना है। Walk on the footpath. Footpath means पैदल चलने का जगह। जो गाड़ी चलने का जगह है उसी जगह में हम कभी भी नहीं चलना। अगर हम पैदल चलेगा तो उसके लिए रोड के साइड में अलग जगह होता है, वो है फुटपाथ। फुटपाथ में चलना। Cross the road at zebra crossing. हम कहाँ पैदल चलना है, रोड क्रॉस करना है। पैदल चलने वाला रोड एक साइड से दूसरा साइड में जाने के लिए हर जगह में हम नहीं जाना चाहिए। अगर ऐसे जाएगा तो खतरा होता है। Cross the road at zebra crossing. Black and white line होता है रोड में, हाँ उस जगह में हम क्रॉस करना है। अगर वो सीब्रा, इसको बोलते हैं सीब्रा क्रॉसिंग। इसमें हम पार करेगा तो गाड़ी आएगा तो भी गाड़ी वहाँ रुक जाएंगे, हम पार करने के बाद गाड़ी चल जाएगा। ऐसा नियम है। इसलिए हम सेफ्टी होता है सीब्रा क्रॉसिंग में रोड क्रॉस करना। और जगह में करेगा तो गाड़ी सीधे आएंगे, अपना एक्सीडेंट हो सकता है। इसलिए सीब्रा क्रॉसिंग में क्रॉस करना। Look towards your left and right and hold an elder's hand while crossing the road. जब रोड पार करने के समय हम लेफ्ट में देखना है और राइट में देखना है, दोनों तरफ देखना है। दोनों तरफ से गाड़ी नहीं आते तो किसी बड़ों के हाथ पकड़ के जल्दी क्रॉस करना है। ठीक है। We wear a seat belt while riding in a car. जो कार में चलने के समय हम ज़रूर सीट बेल्ट रखना है, वो अपने लिए सुरक्षित होता है। अगर जल अचानक कुछ ब्रेक करेगा तो हम हम कहीं में लगेगा नहीं, नहीं तो हम आगे की तरह ऐसे कैसे जाएंगे, फिर लग जाएंगे कहीं पे। हाँ, इसलिए इसमें से सीट बेल्ट है तो हम ऐसे कैसे सीट में फिक्स हो जाता है, गिरेगा नहीं, इसलिए। ओके, क्या क्या है? Safety on road, walk on the footpath, walk on the footpath और cross the road at zebra crossing. ये दोनों याद करके ही रखना। Walk on the footpath, cross the road on a zebra crossing, ये दोनों कॉपी में लिख लेना और ये सारे बुक में रीडिंग करना। फिर ये दो कॉपी में लिखो और याद करो, ठीक है? नोटबुक में लिख लेना और याद भी कर लेना। Okay, thank you.